तो दोस्तों हमको सबसे पहले देखना है कि क्या लिखा है, करणी में छः प्लस करणी में छः प्लस करणी में छः और ये इनफाइनाइट तक जा रहा है। और इस वाले सवाल में लिखा है करणी में छः माइनस करणी में छः माइनस करणी में छः और ये इनफाइनाइट तक जा रहा है। आपके सामने ऑप्शन जो है वो दोनों सवाल में सेम दिए हुए हैं। तो आइए दोस्तों इन दोनों सवाल को हम देखते हैं कि कैसे आसानी से लगा सकते हैं। तो सबसे पहले जब दोस्तों आपके, आपके सामने इस तरह का सवाल आ जाए तो सबसे पहले आपको इस वाले अंक को उठाना है छः, छः को हम उठा लिए। अब इसको आपको फैक्टर करना है और इस तरह से फैक्टर करना है कि दोनों जो आपके फैक्टर मिले उनका अंतर एक हो। तो देखिए छः का हम जब फैक्टर करेंगे तो दो, दो तिहाई होता है छः, दो तिहाई छः और इनके बीच का अंतर क्या है, एक है। तो यही हमारा, अ, करेक्ट फैक्टर होगा इस करणी के लिए। तो ऐसा फैक्टर करना है कि दोनों के बीच का अंतर क्या हो जाए, एक हो जाए। तो दो तिहाई होता है छः और इनके बीच का अंतर है एक। अब दोस्तों आपको ध्यान देना है, अगर आपके करणी में प्लस साइन हो, अगर करणी के अंदर प्लस साइन हो तो आप बड़े वाले, बड़े वाले फैक्टर को आंसर करेंगे, यानी बड़ा वाला फैक्टर यहाँ पे तीन है तो तीन को आप सही आंसर करेंगे। अब दोस्तों अगर आपका करणी माइनस वाली हो, यानी आपने सिक्स का फैक्टर किया two in two into three, अगर करणी में आपको ध्यान देना है माइनस लगा हो तो आपको छोटा वाला फैक्टर को आंसर करना है, यानी दो को आप आंसर करेंगे। यानी इन दोनों करणी का सिंपल सा आपका सोल्यूशन यही है कि जब आप देखें करणी लगी हुई है, प्लस साइन से जुड़ी हुई है और इनफाइनाइट तक जा रही है, तो आपको उसके अंक को उठाना है, उसका फैक्टर करना है और फैक्टर इस तरह से करना है कि दोनों के बीच का अंतर वन हो। अब दोस्तों इतना करने के बाद आपको देखना है कि क्या करणी में प्लस लगा है। तो अगर करणी के अंदर प्लस लगा हो तो आप बड़े वाले फैक्टर को आंसर करेंगे और करणी के अंदर अगर माइनस लगा हो तो आप छोटे वाले फैक्टर को आंसर करेंगे। आइए दोस्तों इसी टाइप का एक और सवाल सॉल्व करते हैं। दोस्तों यहाँ पर हमने दोनों सवाल एक ही जगह रख लिया है जिससे आपको कंफ्यूजन की स्थिति ना आए। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि करणी में बारह प्लस करणी में बारह प्लस करणी में बारह इनफाइनाइट तक जा रहा है और यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि करणी में बारह माइनस करणी में बारह माइनस करणी में बारह इनफाइनाइट तक जा रहा है। तो दोस्तों हल करने के लिए हमको बस सिंपल सा, अ, ट्रिक पकड़ना है, इस बारह को उठाना है और इस बारह का ऐसा खंड करना है जिसका अंतर एक आए। तो दोस्तों आप बारह को जानते हैं, तीन चौको होता है बारह, यानी थ्री फोर जा ट्वेल्व, तो तीन चौको होता है बारह और इनका अंतर जो इनका जो अगर इनको फोर में से थ्री घटाएंगे हम तो एक हो जाएगा। तो ये हमारा करेक्ट फैक्टर हो गया इस करणी के लिए। अब दोस्तों आपको चेक करना है कि यहाँ पे प्लस है तो हमको बड़े वाले को आंसर करना है, यानी इसका आंसर हो जाएगा इसका आंसर हो जाएगा फोर। और आपको फिर चेक करना है कि क्या करणी के अंदर माइनस है। अगर माइनस साइन हो दोस्तों तो आपको आंसर करना है छोटे वाले फैक्टर को, यानी थ्री को। तो ये हो जाएगा आपका आंसर थ्री। तो दोस्तों आशा करते हैं कि ये वीडियो आपको बहुत ही अच्छी समझ में आई होगी और ये इस वीडियो से आपका करणी के इस तरह के सवाल का कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अगर दोस्तों वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिए, अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और दोस्तों के साथ अभी तक शेयर नहीं किया है तो शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।